नमस्कार दोस्तों, अन्नपूर्णा रसोई एंड होम रेमेडीज़ में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में चाय मसाले की recipe share करने जा रही हूँ। ये चाय मसाला दूसरे मसाले जो आपने recipe देखा होगा उससे थोड़ा अलग है। इसमें मैंने ऐसी औषधियों का यूज़ किया है कि जो सेहत के लिए और मौसम के अनुसार बहुत अच्छी है, जिससे सर्दी जुकाम और दूसरी बीमारियों से भी हमको राहत मिलेगी। तो चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। चाय मसाला बनाने के लिए ये मैंने 50 ग्राम सौंठ लिया है। देखिए, एक मुट्ठी सौंठ ले लीजिए आप। और दो चम्मच मैंने काली मिर्च ली है जो तौल से 12 ग्राम है। एक तेज़पत्ता, ये दो टुकड़े मैंने एक एक इंच के मुलेठी के लिए हैं जो गले की खराश वगैरह के लिए बहुत अच्छा होता है। और चार मैंने पीपल ली है, छोटी पीपल, लेंडी पीपल इसको बोलते हैं। एक बड़ी इलायची को मैंने छील कर उसके दाने ले लिए हैं, इलायची के दाने हैं। बड़ी इलायची को छील लिया है और उसके दाने लिए हैं। पाँच ग्राम हमको लौंग लेनी है जो पंद्रह लौंग करीब हो जाती है। और इसमें इलायची हमको सिर्फ टेस्ट के लिए डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी। इलायची की तासीर ठंडी होती है तो इलायची थोड़ी कम डाली है मैंने। पाँच इलायची लेना है और छोटा सा टुकड़ा जायफल का लेना है। एक गांठ हल्दी जो पाँच ग्राम है और ये दस से बारह ग्राम हमको कलमी लेना है। और ये अजवाइन है जो छोटी चम्मच से दो चम्मच मैंने अजवाइन ली है। ये सारी चीज़ें सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। अब देखिए एक ईमान दस्ता ले लेंगे हम और इसमें जो मोटी मोटी चीज़ें हैं इनको कूट लेंगे। जो मोटी चीज़ें हैं इनको कूट के हम थोड़ा सा दरदरा कर लेते हैं। उसके बाद इसको हम मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। ये देखिए कूट के इसके छोटे टुकड़े कर लिए हैं मैंने। अब इसको हल्का सा हमको रोस्ट करना है। फ्राइंग पैन गरम कर लिया है और बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है। इसमें हमको कोई ऑयल या घी वगैरह का कुछ यूज़ नहीं करना है और बहुत ज़्यादा भूनना भी नहीं है, बस थोड़ा सा कि जिससे बहुत अच्छी तरह ग्राइंड हो जाए ऐसे हमको इसको रोस्ट कर लेना है। दूसरी भी जो चीज़ें बची हुई है वो भी हम थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। अब जो मसाले हमने रोस्ट किए हैं इनको हम मिक्सर ग्राइंडर में फ़ाइन ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैंने फ़ाइन ग्राइंड कर लिया है और इसको छाना नहीं है, अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा तो इसको छानने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर आप एयर टाइट कंटेनर में इसको भर कर रख दीजिए और जब भी आप चाय बनाते हैं तो आप अपने स्वाद के अनुसार इसको यूज़ कीजिएगा। ये बहुत अच्छा चाय का मसाला है, आप एक बार इसको ज़रूर बना कर देखिए। और अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को like, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.